नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और आज git में हम merge कॉन्फ्लिक्ट के बारे में जानेंगे और इसको रिजॉल्व कैसे करते हैं जानेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। लिटरली हम एडवांस लेवल पे पहुँच चुके हैं। एक ब्रांचिंग वर्कफ्लो और एक चीज़ है बताने लायक। तो बस आज merge कॉन्फ्लिक्ट के बारे में जानेंगे। मैं अभी ये वाला वीडियो आप लोगों को एक अलग तरीके से एक्सप्लेन करूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि merge कॉन्फ्लिक्ट होता कैसे है, क्यों होता है। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। इससे पहले कि मैं merge कॉन्फ्लिक्ट में जाऊँ, मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए एक फोल्डर बना देता हूँ। फोल्डर का नाम लेट से रेडिफ प्रोजेक्ट रखता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा रेडिफ प्रोजेक्ट है, ठीक है। हम इस पे काम करेंगे। तो चलिए रेडिफ पे चलते हैं। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स कर दूंगा और ये पूरा का पूरा इसका H T M L page copy कर दिया, ठीक है, कॉपी कर दिया और हम इस प्रोजेक्ट में गए। यहाँ पर एक न्यू फाइल बनाया रेडिफ बोल के। मैंने इस फाइल में इसको पेस्ट कर दिया, सेव कर दिया, ठीक है। तो आप रेडिफ डॉट टेक्स्ट ओपन करेंगे तो पूरा इसका H T M L DOM पूरा इधर आ गया, ठीक है। मैं अभी इस फाइल को राइट क्लिक करके रीनेम कर दूंगा और डॉट टी एक्स टी की जगह इसको एच टी एम एल फॉर्मेट में ही डाल दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका Rediff H T M L page. Okay, so अभी हमें क्या करना है, मैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे काम करूंगा, ठीक है। मैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में बहुत सारी चीज़ें चेंज करता रहूँगा, अलग-अलग ब्रांचेस बनाऊंगा, उस ब्रांचेस में अलग-अलग चेंजेस करूंगा, फिर मास्टर ब्रांच में मर्ज करूंगा। तो जब मर्ज करने की बारी आएगी तो कॉन्फ्लिक्ट दिखाई देगा। तो वो कॉन्फ्लिक्ट कैसे होता है, क्यों होता है, वो मैं आपको एक बार डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर आपको कोड करके दिखाऊंगा। तो मान के चलिए ये आ, हमारा रेडिफ का मेन वेबसाइट है, जो प्रोडक्शन वेबसाइट है, ठीक है। ये रेडिफ का मेन प्रोडक्शन वेबसाइट है, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे हैं, मान लो हमारा एक मास्टर ब्रांच है, ठीक है। एक, एक मास्टर ब्रांच में हम लोग बहुत सारे कमिट्स कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जब हमने पहली बार प्रोजेक्ट में स्टार्ट किया काम करना, तो हमने पहली बार एक कमिट किया। हम मास्टर में ही काम कर रहे हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट शुरुआती स्टेज पे है तो सब कुछ बहुत ज़्यादा रिव्यू हो रहा है, तो डायरेक्ट प्रोडक्शन पे हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। हम प्रोडक्शन पे इजीली एक पहला कमिट कर रहे हैं, फिर कुछ चेंजेस किए, फिर दूसरे कमिट पे आए, फिर कुछ चेंजेस किए, फिर तीसरे कमिट पे आए। तीसरे कमिट तक पहुंचते पहुंचते ना, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ये हमारा फर्स्ट कमिट है, ये हमारा सेकंड कमिट है और ये हमारा थर्ड कमिट है, ठीक है। जब थर्ड कमिट तक आते आते मान के चलो कोड का कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ा बढ़ने लग गया है, बहुत ज़्यादा रिवर्क होने लग गया है, ठीक है, अ, क्योंकि एक दूसरे को टेल कर रहे होते हैं, अ, क्योंकि आपको मैंने बताया था पिछले वीडियो में, इसमें, अ, जो है वो इसका अपडेटेड वर्जन है और वो इसका अपडेटेड वर्जन है, तो सब कुछ इधर जाके मर्ज होता है मेन प्रोडक्शन वेबसाइट में, क्योंकि ये मास्टर ब्रांच है, सारे कमिट्स एक दूसरे की एडिशन ही होते हैं और अपडेशन होते हैं। तो मान लो थर्ड कमिट के टाइम पे ना बहुत ज़्यादा, अ, मतलब कॉम्प्लिकेशंस बढ़ रही हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही है, तो ऐसे ही तौर पे हमने सोचा कि चलो एक क्यू ए वन ब्रांच बनाया जाए, ठीक है। तो और एक ब्रांच बना दिया इन्होंने, सॉरी, तो एक क्यू ए ब्रांच बनाया गया जिसमें ये फोर्थ कमिट इधर रखा गया, फोर्थ कमिट इधर रखा गया। मैं इसको आप थर्ड कमिट समझ लो, फोर्थ कमिट। फिर यहाँ पे, यहाँ पे भी और काम होने लग गया, ठीक है। तो यहाँ पे फिफ्थ कमिट भी हुआ, ठीक है। ऐसे ही काम चल रहे हैं। तभी किसी ने सोचा कि चलो मास्टर ब्रांच में भी और थोड़े काम किए जाएं, तो यहाँ पे आपके लीड ने कुछ बहुत बड़ा काम किया, तो उसने बोला कि ठीक है भाई मैं यहाँ पे, उसने यहाँ पे सिक्स्थ कमिट बना दिया, ठीक है। फिर आप लोग कंटिन्यूअस इधर भी काम कर रहे हो, तो आपका यहाँ पे सेवेंथ कमिट भी बन गया। तो ऐसे कमिट्स बनते जा रहे हैं, अलग-अलग ब्रांचेस में काम होते जा रहे हैं, अलग-अलग ब्रांचेस में काम होते जा रहे हैं। और अभी एग्जाम्पल के तौर पे मैंने ये वाला बताया कि ये वाला पूरा आपका मास्टर ब्रांच है और यहाँ पे जो ब्रांच है इससे हम लोग क्यू ए वन ब्रांच मान के चल रहे हैं। सो, फिलहाल एक्सप्लेनेशन के लिए this one is just very small thing, ठीक है। अगर प्रोजेक्ट में काम करते हैं तो हो सकता है Q A one, Q A two, Q A three, U A T one, U A two, U A three, ऐसे बहुत सारे ब्रांचेस बनेंगे। मैं अभी सिंपल एक्सप्लेनेशन के लिए आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। तो अभी हम चलेंगे डायरेक्ट कोड पे। सो कोड में once you go inside your Rediff project, तो हम इसको सपोज मान लो ये फर्स्ट टाइम प्रोडक्शन कोड है जो एकदम पहली बार लिखा गया, इसको ये प्रोडक्शन में काम कर रहा है, ठीक है। अभी हम इसको git बैश शेयर करते हैं।
तो कुछ हुआ नहीं है, मैं git init करूँगा। Git स्टेटस कर दिया। तो देखिए git स्टेटस में ये आपका पहली बार प्रोडक्शन में पुश हो रहा है, ठीक है? तो अभी कमिट करेंगे। नहीं, पहले ऐड करते हैं। फ़र्स्ट टाइम कमिट करेंगे git commit minus m first commit ठीक है? फ़र्स्ट कमिट ठीक है? इनटू मास्टर मैं मास्टर ब्रांच इसीलिए लिख रहा हूँ ताकि याद रहे, ठीक है? हो गया? तो अभी हमारा फ़र्स्ट कमिट हो चुका है, यहाँ पर हम हैं, ठीक है? ये हो गया। तो अभी अगर आप स्टेटस चेक करोगे तो बोलेगा on branch master nothing to commit अगर आप ब्रांच चेक करोगे तो बोल देगा मास्टर ब्रांच में एक ही ब्रांच में सारा चल रहा है, ठीक है? तो अभी हमने कोड फ़र्स्ट कमिट एफसी वाले में काम कर दिया जो अभी हमने चेक किया, ठीक है? ये हो चुका है। अभी नेक्स्ट हम क्या करेंगे, कुछ चेंजेस करने का टाइम आ गया, ठीक है? तो rediff dot H T M L को मैं एक टेक्स्ट एडिटर, मैं एटम यूज़ करता हूँ। अगर आप विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, जिसकी जो मर्जी, जो जिस तरीके से जो भी यूज़ करना चाहता है वो कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। मैं एटम यूज़ करता हूँ। मैं कोई मैंडेटरी नहीं है कि आप ऐसे यूज़ करो, मैं आपको वीडियो में एक्सप्लेन करने के लिए इजी एक्सप्लेनेशन में बता रहा हूँ। विजुअल स्टूडियो कोड एटम से और बेहतर है, माइक्रोसॉफ्ट का है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। आ, क्यों यूज़ कर रहा हूँ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मैं मान के चलो मुझे कुछ चेंजेस करने हैं, ठीक है, तो मैं क्या चेंज कर सकता हूँ। लेट्स से ये न्यूज़ को ना चेंज करके दे देता हूँ, change news change one, save कर दिया मैंने, टाइटल थोड़ा चेंज कर दिया इधर, ठीक है। तो अभी मैं आया इधर, git स्टेटस किया तो मेरा rediff dot H T M L page modify हो चुका है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, इस मॉडिफिकेशन को ऐड करूँगा, जो मॉडिफाई ऐड डॉट, अभी git कमिट करूँगा, git commit minus m second commit in master branch, and what did we changed, title changed to, हमने क्या चेंज किया था, न्यूज चेंज वन, मतलब इस इत, इतना में थोड़ा चेंज हुआ, something in title has changed, ठीक है। बस ये जान के चलो, अभी इंग्लिश पे ध्यान मत दो, ठीक है।
हो गया, हमने इसको सेव कर दिया, ठीक है। तो अभी ये स्टेप लिखने पे हम सेकंड कमिट में काम कर दिए, ठीक है। ओके, नाउ हम क्या करेंगे, हम अभी मूव करेंगे अपने, फिर से कुछ चेंज करेंगे। मान लो मैंने अभी न्यूज़ चेंज वन को न्यूज़ चेंज टू कर दिया, सेव कर दिया। अभी मैं वापस git स्टेटस करूंगा, मॉडिफाई हो चुका है, मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है। अभी मैं वापस यहाँ पे लिखूंगा third commit in master branch, title change to news change two, enter किया, सेव कर लिया। अभी मैं git स्टेटस करूंगा तो मुझे पता है ऑन ब्रांच मास्टर, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ थर्ड चेंज में हो चुका है। अभी हमने डिसाइड किया कि भैया कुछ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो रहा है, हमें अभी दूसरा ब्रांच बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं अभी मेरे पास एक ही ब्रांच है, मैं चेक कर लेता हूँ, एक ही ब्रांच है मेरे पास। अभी मेरे को एक नया ब्रांच बनाना है और उसमें, अ, ये क्यू ए वन ब्रांच बनाना है फॉर एग्जांपल, और उसमें कंट्रोल डायरेक्टली शिफ्ट करना है। तो मेरे पास क्या कमांड है, git checkout minus B Q A one. तो अभी अगर आप git ब्रांच करोगे तो आप देख सकते हैं कि क्यू ए वन पे है, ग्रीन पे है, एस्ट्रिस्क है, मतलब क्यू ए वन में अभी कंट्रोल है, ठीक है। अभी क्यू ए वन पे स्विच हो चुका है, ठीक है। अभी हम क्यू ए वन ब्रांच में हैं, तो यहाँ पे मैं जाके क्यू ए वन ब्रांच में न्यूज़ चेंज थ्री कर देता हूँ, टाइटल को चेंज, सेव कर दिया, git स्टेटस किया, मॉडिफाई हो गया। अभी मैंने आपको बताया था कि डायरेक्टली हम कमिट कर सकते हैं स्टेजिंग एरिया को आगे हटा के, git commit minus A minus M, और यहाँ पे हम लिख सकते हैं fourth commit, uh, from Q A one branch title changed to, क्या नाम था, news change three, news change three. और ये ध्यान रखिए अभी हम क्यू ए वन ब्रांच से काम कर रहे हैं, ठीक है। चौथा कमिट हो गया, तो अभी हमने क्यू ए वन ब्रांच में चौथा कमिट में अपना ये काम कर दिया, ठीक है। वैसे ही मैं जाके फिर से चेंज फोर करके सेव कर देता हूँ दोबारा पांचवें कमिट के लिए। मैं वापस इधर git स्टेटस करूँगा, आ जाएगा वापस वही git commit minus M minus M, यहाँ पे खाली चेंज कर दूंगा, ये हो जाएगा आपका fifth commit, fifth commit from Q A one branch, title change to news change four.
हो गया, यहाँ पर भी हमने सेव कर दिया था, वो भी हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, फिर से चेंज कर देंगे, इसको न्यूज़ फाइव कर देंगे। यहाँ पे फिफ्थ कमिट हो गया। अभी, अभी छठे कमिट को बाद में हो रहा है, मैं अभी सातवें कमिट पे काम कर रहा हूँ क्योंकि किसी ने छठे कमिट को कर दिया था, ठीक है। मैं मान के चलो मैं अभी सिक्स्थ कमिट में कर रहा हूँ काम, फॉर एग्जाम्पल ये सेवेंथ कमिट में काम कर रहा हूँ, नहीं तो आप इसको काम करो, इसको सिक्स्थ मान लो, इसको सेवेंथ मान लो, ठीक है। तो इस हिसाब से मैंने अभी वापस git स्टेटस चलाना है, चेंज हो गया, वापस git कमिट, मान लो मैंने सिक्स्थ कमिट कर दिया, title change to five, enter मार दिया, यहाँ पर भी हो गया है मेरा सिक्स कमिट। अभी मेरा क्यू ए वन ब्रांच में सारा काम हो गया, मैंने रिव्यू कर दिया, बहुत लोगों से रिव्यू करवा दिया, सब मेरे को ठीक लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं। अभी मैं क्या सोच रहा हूँ कि मैं चला जाता हूँ मास्टर ब्रांच में, ठीक है। तो जैसे ही मैं git चेकआउट मास्टर पे वापस जाऊंगा, वापस पे गया, अभी इसको बंद कर देते हैं। जैसे ही मैं git चेकआउट मास्टर पे गया, अभी रेडिफ प्रोजेक्ट पे ओपन करोगे, right click open with Atom, तो मैं अभी ये वेलकम वेलकम बंद कर रहा हूँ एक सेकेंड। तो देखिए ये वापस न्यूज़ चेंज टू पे आ गया, मतलब ब्रांच मास्टर पे है तो मास्टर का जो जो लास्ट अपडेटेड था अपडेट उसी पे आ गया। तो अभी आपको क्या करना है, मैंने क्या बताया था, मर्ज करना है। तो आप क्या करोगे, git, अगर आप चाहते हो कि मास्टर ब्रांच पे आ गया, ठीक है, तो अभी आप क्या काम करो, इसको ना फिर से मास्टर ब्रांच में एक बार चेंज कर दो, ठीक है। तो लास्ट हमारा न्यूज़ चेंज फाइव था, तो मास्टर में ही मैंने इसको सिक्स कर दिया, सेव कर दिया, ठीक है। अभी मैं git स्टेटस करूंगा तो बोलेगा कि एडिट हो गया है, ठीक है। तो मैं अभी git कमिट ये करूंगा, लेकिन ये सेवेंथ कमिट है बट फ्रॉम मास्टर ब्रांच। तो मास्टर ब्रांच से हमने क्या क्या कमिट किया था, पहले फर्स्ट कमिट किया था, सेकंड कमिट किया था, थर्ड कमिट किया था, फोर्थ कमिट हम यहाँ पे आ गए थे, फिफ्थ कमिट भी यहाँ पे आए थे। ये सेवेंथ लिखा मैंने, मान लो इसको सिक्स्थ है, तो फोर्थ फिफ्थ और सिक्स्थ कमिट हमने क्यू ए वन पे दिया था, फिर हम मर्ज कर लिए, फिर मास्टर में मैंने और एक सातवां कमिट किया, ठीक है, seventh commit from master branch, title change to news five. मैंने अभी ये काम भी कर दिया, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, ठीक है जितना होना था होना था। अब वो बोलेंगे ठीक है भाई, आ, क्योंकि मान लो यहाँ पे लीड बोला मेरा थोड़ा बाकी है, मैं इसको ऐड कर लेता हूँ, फिर साथ में मर्ज करेंगे, तूने मैं देखता हूँ तूने क्या काम किया। मैं बोलूँगा ठीक है सर। तो मैंने उनके कमिट का वेट किया, तो उन्होंने बोला मैं पहले कमिट करता हूँ मास्टर में, तो उन्होंने चेंज करके कमिट कर दिया। अब बोले तू मर्ज कर, तो मैं मर्ज करूँगा, git merge Q A one, यहाँ पे आ जाएगा लफड़ा। वो बोल रहा है कि merge conflict in rediff one dot H T M L ठीक है? अभी कॉन्फ्लिक्ट क्या है? देखिए, यहाँ पर जब पहली बार गए थे तो फ़र्स्ट कमिट में एक टाइटल था, यहाँ पर टाइटल चेंज हुआ, फिर यहाँ पर टाइटल चेंज हुआ, ठीक है? तो मास्टर ब्रांच में, अभी मास्टर ब्रांच में चेंज टू था, चेंज टू तक था, यहाँ पर चेंज वन हुआ, यहाँ पर चेंज टू हुआ, फिर मैंने मास्टर ब्रांच में चेंज टू तक था, फिर मैं क्यू वन पे आया, change three, change four, change five किया, ठीक है? मैं फिर मास्टर ब्रांच पे गया और फिर मेरे लीड ने यहाँ पे चेंज फाइव या सिक्स करके इसमें डाल दिया। तो देखो बहुत सारी चीज़ें हो गई हैं। स्टार्टिंग में जो कोड यहाँ पे प्रोडक्शन में है वो चेंज टू तक है, ठीक है। फिर अभी चेंज सिक्स हो गए, अभी आप मर्ज कर रहे हो, चेंज फाइव हो रहा है लेटेस्ट। तो ये git कंफ्यूज हो जाएगा, भाई तुम चेंज टू चेंज सिक्स को रखना चाहते हो, चेंज फाइव को रखना चाहते हो, या पुराना चेंज टू रखना चाहते हो, करना क्या चाहते हो भाई? इतने सारे कॉन्फ्लिक्ट क्यों है इस पर्टिकुलर लाइन ऑफ कोड को लेके? तो इसीलिए जब आप ऐसे मर्ज कॉन्फ्लिक्ट आता है तो एडिटर वगैरह ये बता देता है कि ये वाला यूज करना है कि ये वाला यूज करना है। मैं चेक करूंगा कि ठीक है भाई, मैंने जो यहाँ पे ये सिक्स, मैं इसको मिटा देता हूँ नहीं तो यार कंफ्यूजन होगी। ये सिक्स्थ है मान लो, ये सिक्स्थ है, ठीक है, और ये आपका सेवेंथ है। तो, तो ये मुझे ये बता रहा है कि एटम और विजुअल स्टूडियो वगैरह ऐसे बताते हैं कि आपको करंट चेंजेस रखने हैं या पुराने चेंजेस रखने, इनकमिंग चेंजेस रखने, क्या चेंजेस रखने हैं। तो मुझे लगता है कि नहीं यार, मैंने, मैंने जो न्यूज़ चेंज फाइव जो यहाँ पे छठे, छठे कमिट में मेरा सही था, ठीक है, तो मैं इसको ही रखना चाहता हूँ, तो वापस इसको सेव कर दो। तो ये हो गया। अब ये बोलेगा कि ठीक है, आपने मर्ज इशू थ्रो कर दिया, आपने डिजायर्ड मर्जिंग जो भी आपको डिजायर्ड चेंज को आपने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अब आप एक काम करो, स्टेटस चेक करो। स्टेटस चेक करेंगे तो ये आप बता रहा है कि देखिए आपने you have unmerged paths, ठीक है, तो आपको इस अनमर्ज्ड पाथ को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपने ऐड कर दिया, git add space dot कर दिया। अभी आपने वापस git स्टेटस चेक किया तो देखिए ये बोल तो रहा है कि कॉन्फ्लिक्ट तो फिक्स हो गए हैं, बट अभी भी आप मर्जिंग कर रहे हैं, मर्जिंग कंप्लीट हुआ नहीं है, कमिट कीजिए मर्जिंग कंप्लीट होने के लिए, ठीक है। तो मैं कमिट करता हूँ, Merging QA1 with master after choosing correct change. ठीक है, आपने अपनी लीड को बोल दिया कि सर ऐसा ऐसा है कि मेरा ये वाला सही था, आपको ये चेंज की ज़रूरत नहीं, ये ये परफेक्ट है। तो उन्होंने बोला ठीक, लीड बोला ठीक है, सबने चेक किया तो मर्जिंग कॉन्फ्लिक्ट इशू हो गया रिजॉल्व। ठीक है, अभी आप git स्टेटस करो, on branch master nothing to clean. अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ सेव करके। ठीक है, अभी इसको राइट क्लिक करके ओपन करेंगे एटम पे। देखिए न्यूज़ चेंज फाइव आ चुका है। तो यही कहने का मकसद है कि अगर आप ऐसे मल्टीपल चेंजेस होते हैं बाई अलग अलग ब्रांचेस में, मान लो Q A one, Q A two, Q A three, ऐसे बहुत कॉम्प्लिकेटेड मर्ज कॉन्फ्लिक्ट आते हैं। तो यहाँ पर तो एटम में मैंने एक दो दिखाया, ऐसे बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स आएँगे, तो इनको इश्यू को रिजॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। अभी तो मैंने सिंपल वे में आपको समझा दिया कि कैसे किया जाता है। कभी-कभी हम लोग ऑटोमेशन में भी मर्ज कॉन्फ्लिक्ट बहुत होते हैं, तो अकॉर्डिंगली आपको उस हिसाब से मर्ज कॉन्फ्लिक्ट को हैंडल करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए आपको git में थोड़ी अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए और आपको पता होना चाहिए आपको क्या काम करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट, हर किसी को मास्टर ब्रांच में एक्सेस नहीं होना चाहिए। हर, अगर हर किसी को मास्टर ब्रांच में एक्सेस होने लग गया तो ये प्रॉब्लम्स आते हैं, नहीं भी है तब भी प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि कोड तो मर्ज करना ही है। तो इसीलिए हर किसी को मैं बोलता हूँ कि ऑटोमेशन में खाली सेलेनियम जावा सीखना बहुत खाली उतना ही इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको git और ये सारी चीज़ों को भी सीखना पड़ेगा, तभी आप एक फुल राउंड ऑटोमेशन प्रोफेशनल बन सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ git का ये सीरीज़ आपको पसंद आया होगा। अगर git पे मुझे और कुछ ब्रांचिंग वर्कफ्लो वगैरह और, और एडवांस कॉन्सेप्ट्स मेरे को जब फुर्सत मिलेगी मैं बताऊंगा। तो फिलहाल के लिए मैं git का ये सीरीज़ यहीं पे ख़त्म करता हूँ। इतना एक ऑटोमेशन इंजीनियर के लिए बहुत ज़्यादा है, इतना भी कोई यूट्यूब मतलब कोई इंटरव्यू में पूछ ले तो बहुत बड़ी बात है। अगर आप लोगों ने मेरे इस सीरीज़ को प्लेलिस्ट में जाके चेक कीजिए, git के सीरीज़ को, जिसमें मैंने 19 और आज का वीडियो, टोटल 20 वीडियोस जिसने अच्छे से देखा है, मुझे नहीं लगता उसको कभी किसी इंटरव्यू में git को लेके प्रॉब्लम आएगी। ठीक है, तो बस इस वीडियो में उतना ही। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियोस को शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट सेक्शन में डाउट ज़रूर पूछिए। Thank you so much. Sarthak signing off.